हेलो स्टुडेंट्स कैसे हो आप लोग तो मैं अखिलत रिपाथी नाईज अलमनस और को फाउंडर सायस्टा आज आपके साथ के रिमाइंडर वीडियो लेके आया हूँ कि 13th of May 2024 को IAT के रिजिस्टेशन्स क्लोज हो जाएंगे तो आप जल्दी से यहाँ अप्लाई फॉर IAT 2024 पे क्लिक करके IAT का रिजिस्टेशन्स कर दो लेट हो रहा है आप साइंटिस्ट बनने का और रिसर्च अजर करिया परशू करने का ये गोल्डन अपर्चुनिटी मिस कर दो के तो आप जल्दी से इस वीडियो को कम्प्लीट करने के बाद IAT 2024 के लिए रिजिस्टेशन्स कर दीजिएगा तो अच्छा जो लोग न्यू है तो IAT होता क्या है तो IAT मतलब होता है आईजर अप्ट्यूट टेस्ट IAT के थिए इंडिया के नंबर वन ओवरॉल केटिगरी में NIRF रैंकिंग रखने वाला कॉलेज IAC बैंगलोर इंजिनिंग में नंबर वन रैंक रखने वाला कॉलेज IAT मद्राज और All 7 IISERS IISERS मतलब होते हैं इंडियन इंस्ट्यूट आफ साइन्स एजूकेशन एड रिसर जो की गौर्ण्ट में सेम लाइक IIT बनाया है IIT हैं बीटेक करने के लिए IISERS हैं B.S.M.S. करने के लिए अगर कोई भी बच्चा रिसर्च एजर करिया परशू करना चाहता है तो उसके लिए ये इंडिया के one of the best institutions हैं जिनमें आप just after 12th इनकी B.S. और B.S. MS. प्रोग्राम में एडविशन ले सकते हो तो इस examination के लिए कौन से बच्चे eligible हैं तो इस examination के लिए सभी J.E. वाले बच्चे PCM, सभी NEET वाले बच्चे PCB और PCMB combination 12th में रखने वाले बच्चे eligible हैं लेकिन सभी NEET और J.E. वाले बच्चों को ये form नहीं भरना चाहिए ये form उनहीं को भरना चाहिए जिनका science में interest है और जिनको पढ़ाई लिखाई पसंद है तो जो बच्चे केवल job चाहते हैं जिनको पढ़ाई लिखाई नहीं करनी है और कहीं से bus placement हो जाए वो ऐसा चाहते हैं प्लीज आप इस form को मत भरिये अगर आपको पढ़ाई लिखाई पसंद है तभी आप इस form को भरिये मुझे पता है बहुत सारे यूटूबर्स आपको मिसगाइड कर रहे हैं कि यहाँ पे करोड के placement होते हैं लाखो के packages लगते हैं बट reality में ऐसा नहीं है यहाँ पे placements होते हैं लेकिन ये colleges का main motive placements कराना नहीं है फिर भी जब तक 4-5 साल बाद आप graduate कर रहे होगे यहाँ पे भी placement cell और भी well established हो जाएंगे लेकिन आज के time पे भी आप IIT से इनके placements को compare नहीं कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे main focus placements नहीं होता है यहाँ पे 50% से जादा बच्चे higher education इंडिया abroad में PhD करना prefer करते हैं इसका यह मतलब नहीं है कि BS, MS, BS degree लेने के बाद आई दर से बच्चे वे रोजगार बैठते हैं बच्चे बहुत अच्छा करते हैं इंडिस्टी में ही placements पाते हैं PhD भी Stanford, MIT से लेके दुनिया के top के universities में अच्छी खासी paid positions पे PhD करते हैं वहां से लाखो रुपए घर भी savings करके भेशते हैं during their degree, during pursuing their passion लेकिन आपका mindset इस बात को लेके prepare होना चाहिए कि आपको यहाँ पे पढ़ाई लिखाई अच्छे से करनी हैं जिससे आप आगे इन institutions में आके यहाँ का academic load ना समभाल पाओ तो आप गाली दो इसलिए हम आपको यह बात पहले से ही clear कर देना चाहते हैं इंडिया में 50 लाख बच्चे हर साल BSC करते हैं एक चीज हम जरूर कह सकते हैं कि यह normal BSC से आप आईजर आपके पास जब Indian Institute का एक tag होगा तो यह आपको एक वर्दी बनाएगा compare to आप एक normal institution से BSC करते हो और आपका जो learning curve होगा आपका जो peer group होगा वो काफी अच्छा होगा और नाईजर आईजर के alumni का network भी over the time build हो रहा है और इसमें सायस्ट्रा भी help कर रहा है सायस्ट्रा भी आने वाले time में आईजर नाईजर में एक alumni network और अच्छा बनाने में और यहाँ पे placement cell को और अच्छा establish करने में help कर रहा होगा तो आप यह expect कर सकते हो कि आज के जो placement के scenarios है वो 5 साल बाद आज से काफी और अच्छे होंगे तो अगर आप PhD नहीं भी करना चाहते हो तभी आपके पास एक और option direct placements भी आईजर में तब और अच्छे हो जाएंगे लेकिन आज के scenario की जो reality है मैंने वो आपको इमानदारी से तो अभी आते हैं IAT के थ्रो आप आईजर के अलावा और कौन से colleges में admission ले सकते हो तो यह other institutions हैं जैसे की ISC Bangalore यहाँ पे जो Bachelor of Science Research Program है आप इसमें admission ले सकते हो और IAT मदरास का BS Medical Sciences and Engineering का प्रोग्राम है आप यहाँ पे admission ले सकते हो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले तो step 1 में आपको ISAR aptitude test 2024 के लिए apply करना पड़ेगा फिर आपको second step में इन institutions के इन websites पे जाके आपको separately application देना होगा और यहाँ पे apply करने के लिए आपका math होना compulsory है तो जो बच्चे PCB के combination में हैं वो ISAR aptitude test में तो apply कर सकते हैं बट IAT मदरास और ISC Bangalore में application नहीं कर सकते हैं और अगर आपको ISAR aptitude test में बहुत अच्छा करना है तो आप साइस्टरा का app डाउनलोड कर सकते हो वहाँ पे free test section में जाके IAT के latest pattern के exact CBT mode में mocks को attempt कर सकते हो और check कर सकते हो कि आप अगर आज examination ये दोगे तो आप कहाँ stand करोगे और इस examination के preparation में हम registration form भरने से लेके पूरी preparation जन्नी, crash course, revision, mock test से लेके post the result counseling तक में आपकी पूरी help करते हैं और अगर आप जब college में पहुंच जाओगे वहाँ college में भी आपकी हम help करेंगे तो आप इन सभी चीज़ों के लिए सायास्ट्रा के YouTube चैनल को subscribe कर सकते हो और इसी के साथ wish you all the best, see you at your dream, I.C. Bangalore, I.T. Madras, Isers, जैही कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही coach का होना चुनिए सायास्ट्रा और करें अपने I.A.T. and Nest का सपना साकार डाउनलोड दी आप नाओ